Hello my charming people, it's Deepika and I welcome you on Be Charmer. आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ एक Magical Hair Pack की होम रेमेडी, जिसको लगाने से आपके बाल दुगनी तेज़ी से बढ़ेंगे, साथ ही आपका जो हेयर फॉल है वो भी काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाएगा। इसके अलावा ये आपके बालों को बहुत ही हेल्दी, ग्लोजी, शाइनर और सॉफ्ट बना देगा। स्प्लिट एंड्स की अगर आपको प्रॉब्लम है तो वो भी इससे दूर होने वाली है। सो, कहने को ये एक ऑल इन वन पैक है जो मैजिक की तरह काम करता है, तो इसको ट्राई करना तो बनता है। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट और एक रिमाइंडर, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, देन प्लीज़ कंसीडर सब्सक्राइबिंग और जल्दी से हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाइए। बेल आइकन के ऊपर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको फ्यूचर नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलिए बिना किसी डिले के शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो बात करते हैं कि इस हेयर पैक को किस तरीके से बनाना है। तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके लिए आपको घर में यूज़ होने वाली एक छोटी सी प्याज चाहिए। इसके अलावा आपको वर्जिन कोकोनट ऑयल चाहिए जो कोल्ड प्रेस्ड हो तो ज़्यादा बेटर है। आ, मैं यहाँ पे कर्कलैंड कॉस्को में जो मिलता है वो यूज़ करती हूँ। इसके अलावा कोई भी अच्छे ब्रांड का कोल्ड प्रेस्ड आपको अगर कोकोनट ऑयल मिल जाए तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, बस एक अच्छी क्वालिटी का ले तो ज़्यादा बेहतर है। इसके अलावा आपको चाहिए फ्लैक्स सीड्स जेल, और वो किस तरह से बनाया जाता है वो मैं ऑलरेडी चैनल पे दिखा चुकी हूँ। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि किस तरह से बनता है। तो बस हमको ये ही बेसिक तीन चीज़ें चाहिए। अब शुरू करते हैं प्रोसेस कि इसको बनाना कैसे है। तो सबसे पहले हमें अनियन लेनी है, उसको पील करना है। लेकिन ध्यान रखें जब आप अनियन को पील करें तो उसका जो जड़ वाला पार्ट होता है ना, जो ऊपर गांठ होती है, उसको ना काटें। अगर आप उसको काटेंगे तो ग्रेट करने में आपको फिर दिक्कत आएगी। लेकिन अगर उस जड़ को आप नहीं काटते हैं तो उसे जब आप ग्रेट करेंगे ना अनियन को, तो वो बिल्कुल भी बिखरेगी नहीं और बहुत आसानी से आप पूरी अनियन को ग्रेट कर पाएंगे। और ये हैक कुकिंग में भी काम आता है। तो आपको अनियन को अच्छे से ग्रेट कर लेना है। उसके बाद आपको एक पल्प मिल जाएगा अनियन का, और आपकी आंखें थोड़ी सी जलेंगी तो <laughs> क्योंकि अनियन जो है वो बहुत तीखी होती है। तो नीचे जो आपको मिल जाता है वो हमें अनियन का पल्प यूज़ करना है। ओके, अब हम क्या करेंगे, दो टेबलस्पून के करीब लेंगे कोकोनट ऑयल, या फिर आप अपनी हेयर लेंथ के हिसाब से लें, और वो कोकोनट ऑयल लूक वार्म होना चाहिए। डबल बॉयलर की हेल्प से आप उसको मेल्ट कर लें। डबल बॉयलर होता है कि आप गर्म पानी ले लें किसी बोल में और उस बोल में दूसरा बोल रखें जिसके अंदर आपने कोकोनट ऑयल रखा हो। डायरेक्ट हीट पे रख के माइक्रोवेव में रख के गर्म ना करें। तो आपको वो ले लेना है थोड़ा सा लूक वार्म कोकोनट ऑयल। उसके अंदर फिर आपको जो हमने अनियन का पल्प निकाला था वो छलनी में डालकर स्क्वीज़ करना है ताकि आपको Onionjuice मिल जाए। एक छोटी मीडियम साइज़ की अनियन है तो लगभग एक डेढ़ टेबल स्पून के करीब उसमें से अनियन का जूस निकल आएगा। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद आपको इसके अंदर फ्लैक्सीड जेल का एक टेबल स्पून ऐड करना है। कैसे बनता है वो आपको वीडियो लिंक मिल जाएगा, मैं ऊपर आई बटन में भी डाल दूंगी। इसके बाद बस हमारा हेयर पैक जो है वो सारी चीज़ें एक साथ मिल चुकी हैं। अब इनको अच्छे से आप मिक्स करेंगे तो थोड़ी देर में आप देखेंगे कि पिंकिश था, अगर आप पिंक अनियन ले रहे हैं, अगर आप वाइट ले रहे हैं तो वाइटिश था, एक बहुत ही स्मूथ सा बैटर आपका तैयार होगा। That's it, हमारा जो हेयर पैक है वो तैयार हो गया है। इसके बाद अपने बालों पर आपको इसको जिस तरह से ऑयल लगाया जाता है बिल्कुल उसी तरीके से आपको इसकी मसाज करनी है। अच्छे से मांग निकालते हुए, पार्टीशन करते हुए अपने बालों के अंदर आपको इसको लगाना है। पूरे हेयर पे लगाना है, हेयर लेंथ पे, नीचे जो आपके स्प्लिट एंड्स वगैरह हैं वहाँ तक लगाना है, प्रॉपरली लगाना है। लगाने के बाद आप इसको आधे घंटे से लेकर दो घंटे तक अपने सर के ऊपर रख सकते हैं। दो घंटे से ज़्यादा ना रखें क्योंकि वो थोड़ा सा ड्राई भी होने लगता है और आपके पूरे घर में अच्छी खासी प्याज की महक भी <laughs> हो सकती है। तो चाहे तो सर को थोड़ा सा आप कवर भी कर सकते हैं कि हेयर पैक लगा लें, उसके बाद सर को कवर कर लें शावर कैप या फिर पॉलीथीन बैग से। मैं मोस्टली क्या करती हूँ कि ये वाला हेयर पैक लगा ले, सुबह का जब काम निपटता है ना तो हेयर पैक लगा लेती हूँ। फिर जो क्लीनिंग का काम रहता है, लाइक मेरे किचन के बर्तन हो गए, उसके बाद कोई डस्टिंग हो गई, तो वो एक डेढ़ घंटा उस काम में लग ही जाता है, तो तब तक वो सर पे लगा रहता है और उसके बाद फिर जाके मैं शावर ले लेती हूँ। ओके, अब इसके बाद बारी आती है कि आपको कितनी बार ये लगाना है। आप हफ्ते में अगर दो बार सर धुलते हैं या तीन बार सर धुलते हैं, जितनी बार भी आप अपना सिर धुलते हैं आपको ये उतनी बार ही लगाना है। कई बार ऐसा होता है कि अनियन की स्मेल जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, वो बाल के अंदर रह जाती है, तो आप चाहें तो एप्पल साइडर विनेगर रिंस जो है वो यूज़ कर सकते हैं। लाइक थोड़ा सा पानी ले लें, एक कप के करीब, उसमें एक ढक्कन एप्पल साइडर विनेगर डाल दें, उनको मिक्स करके और शैम्पू करने के बाद आप नॉर्मली उसको अपने बालों के ऊपर डाल लें, फिर बाद में थोड़ा सा नॉर्मल पानी चला लें तो उससे महक निकल जाती है एक्चुअली। बाकी इतनी स्ट्रॉन्ग रहती नहीं क्योंकि आपको शैम्पू जो है वो अच्छे से करना है। जो भी आप रेगुलर शैम्पू अपना यूज़ करते हैं आपको वो करना है, कंडीशनिंग आपको नहीं करनी है क्योंकि ऑलरेडी जो हेयर पैक है वो आपके बालों को बहुत अच्छे से कंडीशन कर देगा। पहली ही वॉश के बाद आपको इसका फ़र्क दिखाई देगा, आपके बाल इतने सॉफ्ट हो जाएंगे, इतने ज़्यादा सिल्की हो जाएंगे। You will feel the difference. जब आप फर्स्ट यूज़ करेंगे तब आप खुद मुझे आकर कमेंट करके बताएंगे कि हाँ दीपिका इसने काम किया है। जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो सारे मैजिकल हैं। Coconut oil we all know, vitamin E कितना रिच होता है, हमारे बालों को कितने अच्छे से वो नरिश करता है। Coconut oil is must have in your beauty product, बहुत सारी चीज़ों में काम आता है और इट इज़ मिरेकल लिटरली। दूसरा अनियन जो है वो हेयर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है, उसका ऑयल भी बनता है जो मैं बहुत जल्दी शेयर करने वाली हूँ अपने चैनल पे, तो मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको अच्छी अच्छी रेमेडीज़ मिलती रहें। तो अनियन जो है वो हेयर ग्रोथ के लिए, हेयर रीग्रो के लिए बहुत अच्छा है कि कई बार होता है ना एलोपीशिया या किसी भी वजह से आपके बाल झड़ने लगते हैं, सिर में पैचेस हो जाते हैं, कहीं कहीं से बाल उतर जाते हैं, तो अनियन उसके लिए मैजिक का काम करती है। इसके अलावा flaxseed gel, omega three fatty acid भर भर के भरा पड़ा है, जो बहुत अच्छा है आपकी स्किन, आपके हेयर के लिए। तो तीनों ही इंग्रेडिएंट ऐसे हैं जो मैजिक करने वाले हैं आपके बालों के ऊपर। पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है, आपको बस इसको लगाना है और फिर मुझे बताना है कब तक यूज़ करना है। आप चाहें तो ज़िंदगी भर इसको यूज़ कर सकते हैं, नो लिमिटेशन। जितनी भी home remedies होती हैं इनका ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, सारी हर्बल चीज़ें होती हैं, घर की चीज़ें होती हैं, तो ऐसा नहीं कि आपको एक हफ़्ता करना है, दो हफ़्ता करना है। बट यही कहूँगी कि जब भी कोई होम रेमेडी आप यूज़ करें अपने बालों के लिए, स्किन के लिए, तो एक के ऊपर कुछ सर्टेन टाइम तक स्टिक रहें ताकि आपको पता लगे कि हाँ वो रेमेडी वर्क कर रही है। क्योंकि आपने अब कुछ और कर लिया, दो दिन बाद दूसरा हेयर पैक आपने अप्लाई कर लिया, उसके बाद फिर कोई और सा, तो वो एक जो है वो आपका सर, आपकी स्किन, आपके बाल कंफ्यूज हो जाएंगे <laughs> कि एक्चुअली हमें करना क्या है, किस चीज़ के साथ वर्क करना है। तो जो भी होम रेमेडी यूज़ करें उसके ऊपर स्टिक रहें एक सर्टेन टाइम के लिए, लाइक दो हफ्ता, तीन हफ्ता तो एटलीस्ट आप स्टिक करें तो आपको बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे। तो ये था हमारा Magical Hair Pack जो कि आपको बनाना है, लगाना है और चमत्कारी रिजल्ट्स पाने हैं। मैं पिछले I think एक डेढ़ महीने से यूज़ कर रही हूँ। मैं वीक में तीन बार अपना सर धुलती हूँ, तीन बार मैं इसको लगा रही हूँ और बहुत इम्प्रूवमेंट है। अब से दो महीने पहले जब भी मैं बाल धुलती थी या कंघी करती थी, मेरे इतने इतने बाल उतर रहे थे एंड I was like के ख़त्म ही हो जाएंगे सर पे से बाल। इवन जो लोग मुझे मेरे व्लॉग चैनल पे फॉलो करते हैं शायद उन्होंने नोटिस भी किया होगा कि मेरे बाल बहुत हल्के हो गए हैं, लेकिन पिछले एक महीने से वो चीज़ें रिड्यूस होनी शुरू हुई हैं। इतने से अब वो बाल इतने पे आ गए हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि हंड्रेड परसेंट बंद हो गए हैं झड़ने, नो, हंड्रेड परसेंट नहीं हुए, लेकिन पहले से जितने भी झड़ रहे थे ना उसके अब फोर्टी परसेंट रह गए हैं। तो मैं इसको कंटिन्यू करने वाली हूँ अगले एक दो महीने तक लगातार, एंड I am sure वो टेन परसेंट तक रह जाएंगे। एक सर्टेन अमाउंट तो होता ही है आपके बालों के झड़ने का, जिसको आप कुछ भी यूज़ कर लें इतने से बाल तो आपके झड़ते ही हैं। डेली हंड्रेड स्ट्रैंड आपके बालों की अगर झड़ती हैं दैट इज़ नॉर्मल। तो थोड़े से तो झड़ती हैं, वो तो किसी चीज़ से नहीं जाएंगे। लेकिन हाँ, जब कभी भी हार्मोनल इम्बैलेंस होता है या पानी का फ़र्क पड़ता है या वेदर का फ़र्क पड़ता है, एटमॉस्फेयर का फ़र्क पड़ता है, तब हमारे बाल जब रिएक्ट करते हैं किसी चीज़ से और बाल झड़ने शुरू हो जाते हैं, तो उन चीज़ों को रोकने का ये प्रोसेस है। तो इस हेयर पैक को आप लगाइए बहुत जल्दी, मे बी शायद नेक्स्ट वीडियो शायद नेक्स्ट मेकअप की आने वाली है, वैलेंटाइंस डे आ रहा है तो उसके लिए मैं एक सुपर ग्लैम सिंपल सा मेकअप लेके आने वाली हूँ। लेकिन उसके बाद फिर मैं, अ, हेयर ऑयल की एक रेमेडी लेकर आऊँगी और वो भी मिरेकल करती है, वर्क्स वंडर। तो चलिए, सारी चीज़ें मैंने आपको पूरी डिटेल में बता दी। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं उनका रिप्लाई कर दूंगी। और यही थी आज की वीडियो, आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आए तो like, share, comment and subscribe. और मैं मिलती हूँ आपसे बहुत जल्दी। Till then you guys take care and I am sending lots and lots and lots of love to you all. Thank you so much for watching. Bye bye.